Hello everyone, welcome back. तो जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियोस में जो है हमारी इन top seven machine learning approaches के बारे में डिस्कस किया था, तो इसकी जो सबसे पहली हमारी Machine Learning अप्रोच है that is artificial neural network, उसको जो है हम हमारी आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो artificial neural network basically होता क्या है, तो इसको जो है मैं यहाँ पे ANN के नाम से बार बार एब्रीवेट करूँगा, प्रोनाउंस करूँगा। ये जो है इंस्पायर किया गया था structure and function of human brain. तो हमारी बॉडी के अंदर जो है न्यूरॉन्स होते हैं जो कि क्या करते हैं, आपके एक तरीके से मैसेज पासिंग का काम करते हैं, या फिर मैं बोलूँगा हमारे बॉडी के जितने भी सेंसर्स होते हैं, सेंसेस होते हैं, वहाँ से जो है मैसेज को कन्वे करते हैं और ट्रांसफ़र करते हैं थ्रू the human brain. तो इसीलिए जो है ये जो है हमारा इंस्पायर्ड है structure and function of human brain से। तो ह्यूमन ब्रेन के अंदर, या मैं बोल सकता हूँ हमारी बॉडी के न्यूरॉन्स जो होते हैं उनसे जो है हमारा कम्प्लीटली इंस्पायर्ड है हमारा artificial neural network. अब ये जो है बेसिकली आपका कॉम्प्यूटेशनल मॉडल होता है जिसके अंदर कुछ इंटरकनेक्टेड नोड्स होती हैं जिसे हम बोलते हैं न्यूरॉन्स, और ये जो है हमारी लेयर्स की फॉर्म में डिवाइड होती है। अब कॉम्प्यूटेशनल मॉडल का मतलब होता है जो कि मॉडल कुछ कैलकुलेट करे, यानी कि जहाँ पे कुछ मैथमेटिकल आपके ऑपरेशंस फंक्शंस परफॉर्म हो रहे हो, और वो ऑपरेशंस और वो फंक्शन जो है वो हमारे परफॉर्म होंगे इंटरकनेक्टेड नोड्स के ऊपर, जिन्हें हम यहाँ पे न्यूरॉन्स के नेम से जानते हैं। और ये जो न्यूरॉन्स हैं ये हमारे मल्टीपल लेयर्स की फॉर्म में डिवाइड होते हैं, जिसको मैं आपको इसी वीडियो के अंदर एग्जाम्पल की हेल्प से समझाऊंगा और आपको दिखाऊंगा या शो करूंगा कि artificial neural network actually में जब हम Machine Learning के अंदर इम्प्लीमेंट करते हैं तो वो कैसा दिखता है। अब यहाँ पे जो न्यूरॉन की हमने बात की, अब ये न्यूरॉन जो है आपका रिसीव करता है इनपुट फ्रॉम अदर न्यूरॉन्स, यानी कि जिस भी न्यूरॉन के पास हमारा मैसेज कन्वे होगा वो न्यूरॉन जो है क्या करेगा, वहाँ से इनपुट लेगा और उस इनपुट डेटा को प्रोसेस करेगा, and after the processing of that input वो क्या करेगा न्यूरॉन हमारा एक जो आउटपुट होगा, यानी कि आफ्टर प्रोसेसिंग इनपुट का जो हमारा आउटपुट होगा उसको जो वो है नेक्स्ट न्यूरॉन के पास जो है वो क्या कर देगा, सेंड कर देगा, is in the form of output signal. तो इस तरीके से जो है हमारा कंप्लीट नेटवर्क डेवलप होता है, जहाँ पे एक न्यूरॉन जो है इनपुट रिसीव करता है और उस इनपुट डेटा पे कुछ प्रोसेसिंग करता है, कुछ कैलकुलेशन करता है, और जो भी आउटपुट होता है उसको सिग्नल की फॉर्म में नेक्स्ट न्यूरॉन के पास जो है वो पास कर देता है।
अब इसके अंदर हमारी तीन तरीके की लेयर्स होती हैं। पहली होती है हमारी इनपुट लेयर। अब इनपुट लेयर क्या करती है, जो हमारा इनपुट डेटा होता है उसको जो है रिसीव करती है और पास कर देती है हिडन लेयर्स के पास। अब हिडन लेयर्स आपकी सिंगल भी हो सकती है और मल्टीपल हिडन लेयर्स भी आपकी एक न्यूरल नेटवर्क के अंदर हो सकती है। अब ये जो हिडन लेयर्स हैं ये क्या करती है, यहाँ पे जो है हमारा डेटा ट्रांसफॉर्म किया जाता है और प्रोसेस किया जाता है। अब किस तरीके से आपका डेटा प्रोसेस होगा, यहाँ पे भी जो है हमारा कॉम्प्यूटेशनल मॉडल जो है वर्क के अंदर आता है, यानी कि हमारी मैथमेटिकल कैलकुलेशंस जो है वो वर्क के अंदर आती है। और थर्ड जो हमारी लेयर होती है जिसको हम बोलते हैं आउटपुट लेयर। अब बेसिकली मैंने आपको बताया तीन लेयर होती है, इनपुट लेयर, हिडन लेयर और आउटपुट लेयर। इनपुट लेयर आपकी डेटा को रिसीव करेगी, आउटपुट लेयर आपकी आउटपुट को प्रोड्यूस करेगी, या मैं बोल सकता हूँ जो भी आपका कॉम्प्यूटेशनल रिजल्ट आया है उसको जो है वो प्रोवाइड करेगी। अब इनपुट लेयर और आउटपुट लेयर के बीच में होती है हमारी हिडन लेयर, जो क्या करती है, हमारे डेटा को ट्रांसफॉर्म करती है और प्रोसेस करती है। अब इस तरीके से जो है आपका artificial neural network का मॉडल जो है Machine Learning के अंदर कुछ दिखाई देता है। अब ये जो है लेफ्ट साइड में ये हमारी होती है इनपुट लेयर, राइट साइड में होती है हमारी आउटपुट लेयर और सेंटर में होती है हमारी हिडन लेयर। अब मैंने अभी आपको बताया कि हिडन लेयर्स हमारी सिंगल भी हो सकती है और मल्टीपल भी हो सकती है। Artificial neural network के अंदर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि ये जो हमारे सर्कल्स हैं ये जो है हमारे नोड्स कहलाते हैं, और ये जो हमारे मैसेज पास कर रही है ब्रांचेस, इनको हम बोलते हैं न्यूरॉन्स। तो ये जो है हमारी नोड्स और न्यूरॉन्स का जो कॉम्बिनेशन है ये हमारा न्यूरल नेटवर्क को क्रिएट करता है। और न्यूरल नेटवर्क की सबसे जो खास बात होती है कि हर एक न्यूरॉन जो है दूसरे न्यूरॉन से कनेक्टेड होगा। अब आप यहाँ पे अगर ध्यान से चेक करें या वीडियो को पॉज करके देखेंगे तो मान लीजिए ये मेरी इनपुट लेयर के अंदर मेरा न्यूरॉन वन है, ये मेरा न्यूरॉन टू है और ये जो है मेरा न्यूरॉन थ्री है। तो आप देखेंगे ये जो मेरे तीनों न्यूरॉन हैं ये मेरे हिडन लेयर के हर एक न्यूरॉन से जो है कनेक्टेड है। तो यही जो है हमारी artificial neural network की खास बात होती है कि हर एक न्यूरॉन, या मैं बोल सकता हूँ हर एक नोड जो है वो दूसरे नोड से कनेक्टेड होगी। और ये जो सेंटर में हमारी आप ये लेयर्स देख रहे हैं जो कि इन दो न्यूरॉन्स को कनेक्ट कर रही है, इन्हें हम बोलते हैं वेट, या मैं बोल सकता हूँ एज। तो ये जो हमारे एज होते हैं ये वेटेड होते हैं। अब यहाँ पे जो है आपके कुछ फंक्शंस होते हैं जिन्हें हम टेक्निकल टर्म्स में एक्टिवेशन फंक्शन बोलते हैं या फिर लॉस फंक्शन बोलते हैं।
तो ये जो एक्टिवेशन फंक्शन और लॉस फंक्शन होता है, ये जो है हमारा इनपुट डेटा जो रिसीव हुआ उस पर हमारा कैलकुलेशन परफॉर्म करता है, जिसे हमने प्रीवियस में पढ़ा है। तो ये जो है हमारा जनरल ओवरव्यू है artificial neural network का। और हमारी आने वाली वीडियोस के अंदर जो कि कंप्लीट यूनिट जो है कंप्लीट न्यूरल नेटवर्क्स के ऊपर है, तो वहाँ पे जो है मैं इन activation function, loss function, weight, edge, neuron, node, इन सभी के बारे में डिटेल में डिस्कस करूँगा। बट इस यूनिट के अंदर जो है हम हमारी Machine Learning का बेसिकली ओवरव्यू ले रहे हैं कि Machine Learning होती क्या है, कौन कौन सी एल्गोरिदम्स होती हैं और किस तरीके से वो कहाँ पे यूज़ की जाती है। तो artificial neural network को जो है हम wide range of machine learning task के अंदर यूज़ करते हैं, जैसे इमेज एंड स्पीच रिकग्निशन। अब इमेज और स्पीच रिकग्निशन के अंदर आपका इनपुट क्या होगा? इमेज के अंदर होगा आपकी इमेजेस, स्पीच रिकग्निशन के अंदर होगा आपका ऑडियो। तो वो ऑडियो और इमेज जो है हमारी इनपुट लेयर से होते हुए हिडन लेयर पे जाएगी और वहाँ पे डेटा का जो है वो ट्रांसफॉर्मेशन होगा, प्रोसेसिंग होगी एंड then output में हमें जो है पर्टिकुलरली हमारा आउटपुट मिलेगा। सेकेंड इसके अंदर हमारी टास्क आती है नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, जिसके अंदर जो है हम क्या करते हैं, जितने भी हमारे वर्चुअल असिस्टेंट्स हैं जो कि हमारी सिंपल एक कमांड से कुछ भी वर्क को प्ले कर देते हैं, या मैं बोलूँ कि अगर हम कुछ भी प्रोनाउंस करते हैं तो उसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देते हैं, तो वो जो है हमारा Machine Learning के अंदर ANN का यूज़ करते हैं, that is artificial neural network का। अब थर्ड इसके अंदर न्यूरल नेटवर्क की जो हमारी एप्लीकेशन है वो आती है हमारी time series prediction. Time series prediction का मीनिंग है कि जहाँ पे भी डेटा रेगुलरली अपडेट हो रहा है in the form of time, जैसे कि वेदर है जो कि second by second, minutes by minutes, day by day जो है वो चेंज होता रहता है, फ्लक्चुएट करता रहता है। तो वहाँ पे अगर हमें वेदर की प्रेडिक्शन करनी है, वेदर फोरकास्टिंग करनी है, तो हम कौन सी Machine Learning एप्लीकेशन या फिर एल्गोरिदम यूज़ करेंगे? वहाँ पे हम यूज़ करेंगे artificial neural network को। तो ये जो है हमारा कंप्लीट artificial neural network का, that is A N N का हमारा ओवरव्यू था, जहाँ पे हमने इसकी इंस्पिरेशन समझी कि बेसिकली ये क्रिएट कहाँ से किया गया, करता क्या है, कौन कौन से न्यूरॉन्स की फॉर्म में हमारी इंटरकनेक्टेड नोड्स होती है, किस तरीके से हमारी ये तीनों लेयर काम करती है, इनपुट लेयर, हिडन लेयर और आउटपुट लेयर, और इसकी कुछ हमने यहाँ पे एप्लीकेशंस डिस्कस की जो कि करंटली इंडस्ट्री के अंदर यूज़ की जा रही है। Thank you.